परिचय सुनीता, क्या तुम इस जीव का नाम बता सकती हो? हाँ, इसका नाम अमीबा है और क्या तुम इन जीवों का नाम भी बता सकती हो? हाँ, पहला एक पेड़ है और दूसरा एक दानसौर है बहुत अच्छे, अब इन प्राणियों को पहचानो ये सर्प, गरोण और डॉल्फिन है सुनीता, क्या तुम्हें पता है कि करोणों वर्ष पहले प्रित्वी पर जीवन कैसा था? और कैसे अनेक प्रकार की जीव आध्य प्रित्वी से प्रकट हुए? नहीं हाँ, मैं तुम्हें समझाती हूँ कि करोणों वर्ष पहले प्रित्वी पर क्या हुआ और सभी जीवों डाइनसौर, अमीबा, पौधे और अन्यजीव जन्तूओं का विकास कैसे हुआ? उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे बिग बैंक सिध्धान्त को समझना आपेरिन और हाल्डेन द्वारा प्रस्तावित सिध्धान्त को सिध्ध करने के लिए मिलर के प्रयोग को समझना जीवन स्वरूब के विकास को समझना विकास के विभिन प्रमानूं की पहचान करना तुल्य रूप और समजात सन्रचनाओं के बीच अंतर की पहचान करना, अनुकूली विकरण की अवधारना को समझना. बिग बैंक सिध्धान्त ये बताता है कि ब्रह्मान की शुरुवात में क्या हुआ? इस सिध्धान्त के अनुसार एक महा विस्फोट से ब्रह्मान का विस्तार हुआ, इस प्रकार तापमान में कमी आई. कुछ समय बाद हाइड्रोजन और हीलियम गैसे बनी, उसके बाद अन्य गैसों का निर्माड हुआ. ये गैसे गुरुत्वाकर्शन के कारण संगनी भूत हुई और आकाश गंगाओं का गठन हुआ. मिलकी वे आकाश गंगा के सौर मंडल में प्रित्वी की रचना 4.5 बिलियन, 450 करोड वर्ष पूर्व हुई थी. प्रित्वी के वायु मंडल का निर्माण प्रारम्भे का वस्था में प्रित्वी पर वायु मंडल नहीं था. प्रित्वी की सतह गलित पदार्थों से निर्मुक्त हुई जल वाश्प, मेथेन, काबन डायोकसाई तथा अमोनिया द्वारा ढगी थी. सूरिक से आने वाली पराबैंगनी किरणों ने पानी को हाइड्रोजन और ओक्सिजन में विखंडित कर दिया. ओक्सिजन ने अमोनिया और मीथेन के साथ मिलकर जल और काबन डायोकसाईड की रचना की. परणाम स्वरूप ओजोन परत का गठन हुआ. जब तापमान कम हुआ तो जल वाश्प बरसात के रूप में बरसे और महासागरूं की रचना हुई. प्रित्वी के उत्पत्ति के लगभग 500 मिलियन वर्ष बाद जीवन प्रकट हुआ. स्वताह जनन का सिध्धान्थ पूर्व ग्रीक विचारकों के अनुसार, स्पोर नामक जीवन की इकाई विभिन ग्रहों में स्थाना अंतरित हुई. लुई पाश्चर ने प्रायोगिक रूप से ये प्रदर्शित किया कि जीवन पहले से विद्धिमान जीवन से ही निकल कराता है. ये स्वाताह जनन नामक सिध्धान था. उन्होंने अपने सिध्धान को निमना अनुसार सिध्ध करनी के लिए दो फ्लास्कों का उप्योग किया. जीवन की उत्पत्ति का आपेरिन हाल्देन सिध्धान आपेरिन और हाल्देन के अनुसार रासानिक विकास के बाद जीवन का निर्माड हुआ. जीवन का विकास महासागरों में हुआ, जब वायु मंदल में H2, H2O, NH3, CH4 और CO2 की कमी थी, लेकिन मुक्त O2 नहीं थी. कार्बनेक योगेक पराबैंगनी प्रकाश उर्जाद्वारा गैर जैविक रूप में संचलेशित किये गए, बिना मुक्त O2 के, उनका ओक्सिकरण किया गया. ये कार्बनेक अणू स्थेर होकर गर्म तनू शोर्बी में संचित हो गये. इन अणूओं ने नश्ट होने से बचने के लिए अपने चारों ओर एक जिल्ली का निर्मान किया. ऐसे कोशका अंगों ने रसायनों का अवशेशन, व्रिधी, विभाजन किया और अपने चारों और मौजूद कार्बनेक अणूओं के खिडवन द्वारा उर्जा प्राप्त की. इस प्रकार प्रथम जीवन स्वरूप की उत्पत्ती होई. मिलर का प्रयोग 1953 में, S.L. मिलर ने प्रयोगशाला में प्रित्वी की प्रारंभिक दशाओं के समान परिस्थितियां पैदा की. उन्होंने CH4, H2, NH3 और जल वाश प्योक्त बंध फ्लास्क में 800 डिग्री सेल्सियस पर विद्धियोद डिस्चार्ज उत्पन किया. कुछ समय बाद उन्होंने देखा कि अमीनो अमल, शकरा, नाइट्रोजिम ख्षार, वर्नक और वसा का निर्मान हो गया. ये प्रयोग इस बात का समर्थन करता है कि रासाइनिक विकास की बाद जीवन की रचना हुई. विशेश रिष्टी का सिध्धान पारम परिक धार्मिक साहित्य के अनुसार विशेश रिष्टी के सिध्धान की तीन संकी तार्थ हैं. वो सभी जीव जिन्हें हम आज देखते हैं, ऐसे ही सरजित हुए होंगे. उत्पत्ती की समय से ही ये जैविविद्धा थी और भविश्य में भी ऐसी ही रहीगी. पृत्वी लगभग चार हजार वर्ष प्राचीन है. जीवन स्वरूप की विकास पर चार्ल्स डार्विन का सिध्धान. चार्ल्स डाविन ने निशकर्ष निकाला कि विद्ध्यमान सा जीव कामोवेश आपस में समानता आएं तो रखते ही हैं, बलकि उन जीव रूपों में भी समानता रखते हैं, जो करोडों वर्ष पूर्व की समय विद्ध्यमान थी. उन्होंने बताया कि प्रत्तीक जीव संख्या के लक्षणों में विभिनता नहित होती है, जो कुछ जीवों को प्राकृतिक दशाओं में अच्छे तरह से जीवित रहने में सक्षम बनाती है, इसे उप्युक्तता के रूप में जाना जाता है. इस प्रकार जो एक वाता वरण में अच्छी तरह से उप्युक्त थे, प्रकृति द्वारा वरण होता गया, इसे प्राकृतिक वरण का नाम दिया गया और इसे विकास के प्रतिमान की रूप में लागू किया. विकास के प्रमान प्रित्वी पर जीवन स्वरूप के विकास के समर्थन में प्रमान जीवाश्म के अध्यायन तधा विभिन जीवन स्वरूपों की तुलनात्मक शारी रिकी और आका रिकी से सामने आए. जीवाश्म जीवाश्म चटानों में पाय जाने वाले जीवन स्वरूपों के कठोर भागों के अविशेश हैं जीवाश्म युक्त विभिन्न आयू की चटानों की तलचट के अध्ययन से ये पता चलता है कि समय समय पर जीवन के रूप बदलते रहते हैं और कुछ जीवन रूप विशेश भू वैज्ञानिक काल तक ही सीमित रहे ऐसे प्रमान पुरा जीवी प्रमान कहलाते हैं समझात सन्रचनाई जब समान सन्रचनाई विभिन ज़रूरतों के अनुकूलन के कारण भिन भिन दिशाओं के साथ विकसित होती हैं तो ये अपसारी विकास कहलाता है ऐसी सन्रचनाई समझात सन्रचनाई कहलाती है उदाहरण बोगन बिलिया एवं क्यू कर बिटा केक्रम शहकांटे एवं प्रतान तुल्य रूप सनरचनाई जब विभिन सनरचनाई समान कारियों के लिए विकसित होती हैं तो ये अभिसारी विकास कहलाता है ऐसी सनरचनाई शरीर विज्ञान की दृष्टी से असमान होती हैं भले ही उनके कारे कलाब समान हो ये तुल्य रूप सनरचनाई कहलाती हैं उदाहरण पेंग्विन और डॉल्फिन मचलियों के पक्ष। एक विशेश भूबहौगौलिक शेत्र में विभिने प्रजातियों के विकास का प्रक्रम एक बिंदु से शुरू होकर अन्य भूबहौगौलिक शेत्रों तक प्रसारित होने को अनुकूली विकिरण कहते हैं। उताहरण एक ग्याला पैगो द्वीब की डार्विन फिंच। दो ऑस्ट्रेलियाई मार्सूपियल। क्या आप जानते हैं। अनेक संड्रचनाई स्वतंत्र रूप से विकसित होती हैं नकि पहले से मौजूद जीवन रूपों से। सारांच। आईए हमने जो कुछ सीखा है उसी संक्षेप में दोहराएं। अधिकतर वैज्ञानेक रहसायनेक विकास में विश्वास रखते हैं अर्थात जैव अडूओं के गठन के बाद जीवन का प्रत्थम कोशिक किये रूप प्रकट हुआ। चार्ल्स डाविन ने निशकर्ष निकाला कि विद्यमान सजीव कमोवेश आपस में समानताय तो रखते ही हैं बलकि उन जीव रूपों में भी समानताय रखते हैं जो करोडों वर्ष पूर्व के समय विद्यमान थी। जीवाश्म चट्टानू में पाय जाने वाले जीवन स्वरूपों के कठोर भागों के अवशेश हैं। समान संरचनाई जो भिन्द भिन्द कारे करती हैं समझात संरचनाई कहलाती हैं। शारीरिक रूप से असमान सनरचनाई समान कार्य करती हैं तुल्ली रूप सनरचनाई कहलाती हैं